हेलो फ्रेंड्स मैं लेके आया हूँ आज आप लगों के लिए एक ख़वर जिसके अंदर बताने वाला हूँ मैं SBI में आई नई भरतियां तो दोस्तो 23 मही की बहुत बड़ी अफडेट है ये SBI के अंदर नई भरतियां आ चुकी है ये नोटिस कल रात को आया है तो आप नोटिस को भी चेक कर सकते हैं हम आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाले हैं कि SBI के अंदर जो वकैंसी आई है वो आई है स्पेसलिस्ट ओफिसर की और ये रिक्रूटमेंट 2019 की है और टोटल वकैंसी की अगर बात की जाए तो आप ओनलाइन एपलाई कर सकते हो 589 वकैंसी ओ के लिए तो आप देख सकते हो थमनेल के उपर 589 वकैंसी ओ के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके अलावा जो अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे आपको दिखाई दे रहा है यूट्यूब सैम एजूहब से आप नीचे रैड बटन को सब्सक्राइब कर लें इसके अलावा आप हमसे जूड़ सकते हैं यूट्यूब के अलावा टिवीटर पे फेस्पुक पे इंस्टा ग्रूप इंस्टागराम पे तो सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स के अंदर दिये हैं इसके अलावा आपको किसी भी exam के बारे में PDF डाउनलोड करनी है तो आप telegram का हमारा group join कर सकते हैं, whatsapp group join कर सकते हैं, जिनका link भी मैंने already description box में दे दिया है, तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं ये विडियो, तो जो notice आया है उस notice को मैं दिखा देता हूँ, official notification आया है दोस्तो और ये कल आया है, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं, Central Recruitment and Promotion Department, Corporate Central Mumbai, तो मुंबई से आपका ये notification आया है, और इसके अंदर जो advertisement number आपका ये दिखा रखा है, दोस्तों, online registration की जो last date है आपकी, online registration याने की आज से ही आप online form भर सकते हैं, और इसकी last date है 12 जून, तो 12 जून इसके अपर क्लिक करेंगे तो आपकी official website open हो जाएगी, तो वहाँ पे जाकर आप apply online कर सकते हैं, इसके अलावा जो भी instruction है, वो सारी सारी instruction आपकी इस notice के अंदर है, तो आपको ए notification हमारे telegram और WhatsApp group के अंदर मिल जाएगा दोस्तों, इसके अलावा जो vacancy की detail की अगर बात की जा manager e-wealth के लिए total 486 vacancy है, जिसमें category की बात की जाए, तो category के according आप notification के अंदर check कर सकते हैं, इसके अलावा आप customer relationship executive की vacancy है, relationship manager team lead की है, तो इस तरह से आपकी total अगर बात की जाए, तो total आपकी 589 vacancy है, general की total 230 है, इस तरह से परते category की आप ऐसे vacancy check कर सकते हैं, इसके अलावा जो सबसे important है आपका, इनमें से जो भी आपको full form देखनी है, कि क्या चीज़ क्या रखती है, तो ये आपकी full form ने यहाँ पे दिखा रखी है, कि ST का मतलब क्या है, ST का मतलब क्या है, तो आप category की full form देख सकते हैं, इसके लावा आपको education qualification जाननी है, कि कौन सी post के लिए education qualification क्या रहेगी, तो ये आपकी यहाँ पे post number दिखा रखी है, तो आप check कर सकते हैं, ये आपकी post number है, और ये post के लिए education qualification है, तो दोस्तों आपकी जो education qualification है, वो 1-4-2019 तक complete होनी चाहिए, उसके coding आपको ये detail दे रखी है, और post qualification के साथ अगर आपका work experience है, तो वो भी आपका यहाँ पे आपको पूरी detail के साथ दिखा रखा है, तो आप notification के अंदर ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको age के अंदर relaxation चाहिए, तो category के अगर बात की जाए, तो SC category के अंदर आपको 5 साल की benefit मिलता है, और OBC के अंदर आपको 3 साल का, इसके PWDN की person with disability के लिए है, तो SC ST category से सम्मध रखता है, तो उसको 15 साल के लिए, और OBC को 13 साल के लिए, और general या economic wicker section के लिए 10 साल की extra आपकी age relaxation रहेगी, तो ये दोस्तों, आपकी जो profile and keep responsibility area के according आपकी दिखा रखी है, कि आपकी ये responsibility रहेगी, और आपको ये product के उपर invest करना पर जो भी है सारी detail आपको यहाँ पर दिखा रखी है दोस्तों, इसके अलावा आपका कोई भी doubt रहता तो आपको हमसे doubt clear कर सकते हैं, आप अपना comment section के अंदर comment सोड़ सकते हैं, इसके अलावा भी आपकी कोई राय है या फिर कोई doubt है, तो सारी चीज़े आप वहाँ पर लिख स 235 आपकी SCSTPWD के लिए और General OBC और EWS के लिए क्या रहेगी आपकी 7700 रुपे फिस रहेगी, इसके अलावा आप चेक कर सकते हैं, आपका call letter interview के लिए आप कैसे apply करना है इसके लिए, आपको document upload करने है, तो document कैसे upload करने है, उनकी सारी जानकारी है, आपका photo का size कितना होना चा चाहिए, तो आपको दिखा रखा है photo का 20-50 KB के अंदर size होना चाहिए और dimension 200-230 pixel होनी चाहिए, signature का 10-20, 14-60 pixel उसका dimension होनी चाहिए, तो इसी तरीके से आपको प्रतेक document की यहाँ पे detail दे रखी है, दोस्तों वो सारी general information आप यहाँ पर पढ़ सकते हो, तो यह दोस्तों notice जो यह आपको जो भी update news पानी है, तो हमारे channel को direct subscribe कर सकते हैं और bell icon को press कर सकते हैं, क्योंकि हम हर रोज सबसे पहले सबसे strict news लेके आते हैं, तो दोस्तों जैसे ही आप हमारे YouTube channel को subscribe करते हो, वीडियो को like करते हो, तो हमारी मेहनत जो हम आप लोगों के लिए करते हैं सबसे पहले news प्रोवाइड करवाने की, वो आपके लिए द्वारा स्वीकार हो जाती है दोस्तों, तो थैंक्यू दोस्तों बने रहे हमारे साथ ऐसे ही upcoming वीडियो का मजा लेने के लिए, जै हिंद, जै भारत!